हेलो दोस्तों, welcome to main point study. I hope आप सारे के सारे ठीक हो। तो आज हम करने वाले हैं कक्षा ग्यारहवीं की इतिहास का चैप्टर का नाम है यायावार साम्राज्य, और हम करने वाले हैं जिसको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको पता है ये ज़्यादातर इस वाले चैप्टर में बच्चों को ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है। चंगेज़ खान, ऊपर से उसका फैमिली ट्री है। डोंट वरी, बहुत ईजी लैंग्वेज में बताऊंगा और ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, सिर्फ और सिर्फ छः क्वेश्चन है। अगर ये आपने कर लिए तो कोई भी तीन मार्क्स का, पाँच मार्क्स का, आठ मार्क्स का, दो मार्क्स का कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, चलो जी, बिना टाइम वेस्ट करे शुरू हो जाते हैं। और मैं बता दूं, शाम को शायद मैं जो है वो एमसीक्यू की वीडियो वगैरह डालूंगा हमारे भरत कुमार भरत खोरवाल वाले चैनल पे, आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, जस्ट अ सेकेंड। यहाँ वैसे मैं यहाँ पर दो तीन चैप्टर के जो है वो पहले से ही एमसीक्यू वगैरह डाल चुका हूँ, जैसे कि आपको दिख रहा है ये एमसीक्यू वगैरह डाल चुका हूँ। और अगर किसी बच्चे को डाउट हो कि मेरा कराया हुआ आता है नहीं आता, तो ये एग्ज़ाम हो रखे हैं। ठीक है, जब भी बच्चों के एग्ज़ाम होते हैं उसके बाद मैं लाइव वगैरह लेता हूँ, तो आप देख लेना। यही वीडियो खोल लेना, पोल साइंस की वीडियो है, तीन चार दिन पहले ही एग्ज़ाम हुआ था बच्चों का। ठीक है, और बहुत सारे हैं ना अलग अलग स्टेट के बच्चे भी मेरे से पूछते हैं क्या सर ये हमारे लिए भी है। बच्चे, अगर आपके पास एन सी ई आर टी है ना तो ये आपके लिए भी वीडियो है। ठीक है, अगर आपकी कोई दूसरी बुक है, चैप्टर का नाम अलग है, है ना, बिल्कुल ही सब कुछ डिफरेंट है, तो ये वीडियो शायद आपके लिए नहीं होगी। बट अगर आपके पास एन सी ई आर टी है ना, एन सी ई आर टी की बुक है, तो ये आप ही के लिए है। ठीक है, चलो जी शुरू कर देते हैं। तो पहला हमारा क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, और ये आठ नंबर का क्वेश्चन बनता है कि यासा क्या है और यासा, यासा का महत्व बताइए। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं यासा है क्या। यासा जो है वो एक कोड है, कानून है मतलब, ठीक है। और ये ना दो हज़ार बारह सौ छः के अंदर है ना कुरलताई, कुरलताई होता है जो हमारे मंगोल साम्राज्य के अंदर जो बुजुर्ग वगैरह होते हैं उनकी जो मीटिंग होती है ना, उसी को हम कुरलताई कहते हैं। तो कुरलताई की जो मीटिंग हुई थी तो उसके अंदर जो चंगेज़ खान ने इस यासा को लेकर आया था, और यासा का शब्द ही, यासा के शब्द का मतलब ही होता है कानून, डिक्री या आदेश। ठीक है, और इस यासा के अंदर है ना बहुत सारे नियम लिखे हुए थे, शिकार से रिलेटेड, सेना से रिलेटेड, डाक प्रणाली से रिलेटेड, है ना, लोगों के व्यवहार से रिलेटेड कि क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या चीज़ें नहीं होनी चाहिए, उसी को कहते हैं हम यासा। ठीक है, कुछ नहीं है, यासा बस एक कोड ऑफ कंडक्ट है, कानून है, जो कि चंगेज़ खान लेकर आया था बारह सौ छः में कुरलताई की जो मीटिंग हुई थी उसके अंदर। ठीक है, चलो, मतलब मंगोल के लोगों की जो मीटिंग हुई थी। अब यासा में जो निम्नलिखित नियम थे, पहला नियम क्या था कि ईश्वर एक है और वही हमें क्या करता है, जीवन, मृत्यु, अमीरी, गरीबी देता है। ठीक है, दूसरी बात है कि सभी धर्मों का सम्मान करना है उनका और उनको सम्मान दिया जाना चाहिए। सभी धर्मों को समान मानना है और सभी धर्मों को सम्मान दिया जाना चाहिए, और सभी धार्मिक बाधाओं को पार करते हुए पुजारी और सभी प्रकार के करों से छूट दे दी गई। तो उसने ना अलग अलग धर्म के जो भी पुजारी वगैरह थे ना, उन सबको जो है वो छूट दी थी, दे दी थी इसने। ठीक है, मतलब उनको टैक्स देने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट है, कोई भी व्यक्ति जिसने कुरलताई की मान्यता के बिना खुद को खान घोषित किया है उसे मृत्युदंड दिया जाएगा। मतलब जैसे चंगेज़ खान, चंगेज़ खान का नाम एक्चुअल में चंगेज़ खान नहीं था ना, तिमुजिन था, उसको तो कुरलताई ने नाम दिया था चंगेज़ खान। तो अगर कोई बंदा बिना कुरलताई के नाम दिया अपने नाम के आगे खान लगा लेगा तो उसको मौत की सज़ा दी जाएगी।
ठीक है। व्यभिचार ना करना, व्यभिचार का मतलब होता है अडल्ट्री, मतलब शादी के बाद अपनी वाइफ को छोड़ के किसी और, या किसी शादी के बाद अपने हस्बैंड को छोड़कर किसी और के साथ जो है वो अफेयर नहीं करना, ये वाला कहा था उसने। और अगर ऐसा करोगे तो मौत की सज़ा देनी भी चाहिए। झूठ ना बोलना, ठीक है, हमेशा वृद्धों और गरीबों का सम्मान वगैरह करना और किसी को धोखा ना करना, धोखा ना देना। सभी सक्षम व्यक्ति को सेना में सेवा देना अनिवार्य कर दिया चंगेज़ खान ने यासा के तहत। और साथ में उसने ये भी बोला अगर कभी लड़ाई हो जाए, शत्रुता का मतलब ये एक तरह से लड़ाई हो जाए या युद्ध वगैरह हो जाए, और अगर कोई सैनिक छुट्टी पे गया हो तो तुरंत उसे अपने कर्तव्य का पालन करने के लिए वहाँ से आप आना पड़ेगा, दोबारा काम पर लग जाना पड़ेगा, ठीक है। जासूसी करना, झूठ जानकारी, अब, अ, झूठी जानकारी वगैरह देना, सबूत गवाह देने के जुनून को मौत की सज़ा दी जाए। अगर कोई जासूसी करता पकड़ा गया, ठीक है, झूठी जानकारी देते पकड़ा गया, सबूत छुपाते हुए या गवाह वगैरह को, अ, गवाह बनने के लिए दूसरे, मान लो दूसरे देश के अंदर मान लो उसको पकड़ लिया, अगर वो गवाह बन गया, अ, मंगोल के खिलाफ तो उसको मौत की सज़ा दे दी जाएगी। नेक्स्ट है कि यदि कोई सैनिक कमांडर की पूर्व अनुमति के बिना लूटपाट करता है तो उसे मृत्युदंड दिया जाएगा। मतलब अपने सैनिक कमांडर के बि-, बिना बोले कोई किसी पर अटैक कर देता है किसी गांव पर और उस पर लूटपाट करता है, बेशक वो पैसे भी लेकर आता है तब भी उसको मौत की सज़ा दी जाएगी। सभी मंगोल राजकुमारियों को इस यासा को स-, अ, संभाल कर रखना चाहिए और ज़रूरत के समय इससे मदद लेनी चाहिए। या इसका मतलब क्या है कि जैसे वो अडल्ट्री वाला पॉइंट मैंने आपको बताया ना, तरह के इंगेज नहीं होना, तो सारी जो मुगल मंगोल की राजकुमारी है, यानी, अ, जो मंगोल की जो फैमिली मेम्बर के जो लोग हैं ना, उनको ये यासा को संभाल के रखना है, किसी के साथ गलत वगैरह नहीं करना। और एक और बात, अ, सेना को अच्छा करने के लिए ना चंगेज़ खान ने दस, सौ, हज़ार, दस हज़ार की ऐसे सेना, तुमान कहा जाता था, याद रखना, देखो मैं दिखा भी देता हूँ। दस हज़ार की सेना की जो वो थी ना उसको नुमान कहा जाता था। एक सेकेंड मैं दिखा देता हूँ आपको, ये रहा, नोयान कहा जाता था, स-, अ, ये रहा दस हज़ार की, तुमान कहा जाता था, सही बताया मैंने, तुमान कहा जाता था दस हज़ार सोल्जर की सेना को। तो ये ऐसे में बांट दिया चंगेज़ खान ने। और इसकी पता है एक खासियत क्या थी, मंगोल में ना कोई भी एक जाति का बंदा, जैसे ऐसे नहीं है कि दस के अंदर जो है वो सारे के स-, जैसे हमारे भारत, अ, इंडियन आर्मी भी, अगर मैं आपको बोलूँ कि, अ, राजपूत रेजिमेंट, तो क्या उसमें सिर्फ राजपूत होते थे? आंसर इज नो, बाकी भी होते हैं, ठीक है। और अगर बाकी नहीं भी होते, मेरे को इतना <laughs> ज़्यादा नॉलेज नहीं है इसका, ठीक है, मेरे को ये एग्जांपल नहीं देना चाहिए था, चलो इसको हटा देते हैं क्योंकि मेरे को इतना भी नहीं पता, बहुत डीप में नहीं पता इसके बारे में। बट इतना पता है कि जो जैसे कोई, अ, पंज-, जैसे कोई, कोई मान लो राजपूत रेजिमेंट है, सिख रेजिमेंट है, जाट रेजिमेंट है, तो उनके लीडर जो है वो कंफर्म नहीं होते कि वो जाट हैं भी या नहीं है, ठीक है। जैसे बहुत सारे जो है, मैंने देखा है कि बहुत सारे जो सिख हैं जिनकी पग है, सरदार है, वो भी जाट रेजिमेंट के लीडर रह चुके हैं, ऐसे होता रहता है। और उनको फिर सारे रिलीजन की बुक वगैरह भी पढ़नी होती है ताकि वो सबकी रिस्पेक्ट कर सके, ऐसा कुछ होता है, ठीक है।
और हमारे यासा के अंदर भी क्या होता है, अलग-अलग वो बनाई जाती है, है ना। और इस टुकड़ियों में ना क्या होता है, अलग-अलग जो है वो कबीले के लोग होते हैं। ऐसे नहीं कि एक ही कबीले के लोगों की हज़ार बनाई, है ना। जैसे तुर्क वगैरह या जो भी मंगोल के अलग-अलग आपको पता है उसमें बटे हुए थे, तो ऐ सबको मिलाकर बनाई जाती है, ठीक है। ओके, यासा से क्या कुछ फ़ायदा हो रहा था? द आंसर इज यस, फ़ायदा हो रहा था। पहला, एक विशाल मंगोल साम्राज्य बनाने में एक कानूनी ढांचा प्रदान किया। दूसरा, लोगों को वफादार और अनुशासित सेना की स्थापना करने के लिए चंगेज़ खान को हेल्प करी। नेक्स्ट है, एक गुणात्मक और सहिष्णु समाज बनाने में, क्योंकि धर्म की बात हुई थी ना कि धर्म के नाम पर लड़ाई नहीं करनी, वो बनाने में हेल्प करी और सभी संस्कृति और धर्मों का सम्मान करने का एक तरह से एक उपलब्धियाँ जो है प्रस्तुत की हमारे चंगेज़ खान के यासा ने, ठीक है। क्वेश्चन में यासा था ऊपर, यास नहीं है, यासा है। चलो नेक्स्ट वाला क्वेश्चन है कि याम क्या है। याम पूछा जाएगा आपसे या हरकारा पद्धति पूछा जाएगा। मैं आपको बताऊं, बेसिकली है ना, ये जो पद्धति है ना, जो चंगेज़ खान और चंगेज़ खान की सेना है ना, वो कम्युनिकेशन, दूर दराज के क्षेत्रों से संपर्क बनाने के लिए ये हरकारा पद्धति यूज़ करती थी। वो क्या करती थी, अपनी चौकियाँ बना देती है अलग-अलग जगह, ठीक है। और मान लो अब देखो एक ही घोड़े को अगर मान लो बोला जाएगा, जैसे मान लो यहाँ से लेकर यहाँ तक एक घोड़े को सूचना पहुँचानी है, तो उसको कभी टाइम लगेगा, थकेगा, बैठेगा, रुकेगा, खाएगा, फिर ऐसे। तो इस चीज़ को ख़त्म करने के लिए ना चंगेज़ खान ने चौकियाँ बना दी पूरे के पूरे साम्राज्य में अलग-अलग जगह पर। अब क्या होता, एक घोड़ा फुर्ती से जाता था यहाँ से यहाँ, दे देता था। फिर जो नया घोड़ा है वो ऑब्वियस सी बात है फुर्ती से यहाँ पर यहाँ जाएगा बिना खाए पिए, फिर ये फुर्ती से। तो यही है कि इसने क्या किया कि बहुत अच्छा कर दिया संचार का माध्यम, ठीक है। चलो यही बात लिखी हुई है। और इसके अंदर जो घुड़सवार वगैरह का उपयोग होता था ना, ये लोग खुद दे देते थे, ठीक है। और इसी को कहा जाता था कुबकुर टैक्स, ठीक है। मतलब ऐसे कर, मतलब ऐसा वो नहीं होता, अन्य पशुओं का दसवां हिस्सा प्रदान करते थे। मतलब बहुत सारे लोग है ना, ये जैसे कि इसके, इसके लिए यानी ये याम को चलाने के लिए हरकारा पद्धति, इंग्लिश में याम आएगा, हिंदी में हरकारा पद्धति, इसको चलाने के लिए टैक्स दिया जाता था। मतलब जितनी भी आपके पशु हैं उसका वन टेंथ दिया जाता था। और इसकी जगह ऐसा नहीं है कि आपको फ़ायदा नहीं मिलता था, फ़ायदा भी मिलता था। ये है हरकारा पद्धति, ठीक है। कुछ दूर पर चौकियाँ बनी होती थी और सारा का सारा। नेक्स्ट है कि चंगेज़ खान की सैनिक उपलब्धियाँ बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी बहुत ज़्यादा, ठीक है। एक देखो एग्जाम में ना पता है क्या क्वेश्चन आता है कभी, कि चंगेज़ खान की सैनिक उपलब्धियां बताइए या चंगेज़ खान की उपलब्धियां बताइए कि वो एक बढ़िया लीडर कैसे था। दोनों में सेम बातें लिख सकते हो आप, बट मैंने फिर भी दोनों अलग-अलग लिखा है ताकि आप ज़्यादा पॉइंट लिख कर आ सको एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो इसकी सबसे पहले तो थोड़ा चंगेज़ खान के बता, बारे में बता रखा होगा। उसकी मृत्यु बारह सौ सत्ताईस के अंदर हुई थी, बट उसने अधिकांश समय में सैन्य युद्ध वगैरह लड़े थे। और उसकी सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ थी जिसने उसको इतनी उपलब्धियाँ दिलाई वो थी उसकी सैनिक क्षमता, सैन्य रणनीति, ठीक है। तो उसने क्या-क्या रणनीतियाँ वगैरह अपनाई, तो पहला बात तो यह है कि मंगोलों और तुर्कों के जो घुड़सवारी के कौशल ने सेना को बहुत ही ज़्यादा गतिशीलता प्रदान करी। मतलब जो मंगोल और तुर्क के घोड़े हैं ना, घुड़सवारी की उनकी कौशल है, उससे बहुत फ़ायदा हुआ। दूसरी बात है कि वो ना जब शिकार करने जाते थे ना तो घोड़े पर बैठकर तीरंदाजी वगैरह करते थे, और इससे कहीं ना कहीं जो है उनको लड़ाई में भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। वो घोड़े पर तीर वगैरह चला सकते थे और जो है हमारे जो अपोजिशन में उनसे लड़ सकते थे।
ठीक है, एक बार मैं देख लूँ <laughs> वीडियो रिकॉर्ड हो रही है नहीं हो रही, चलो हो रही है, सही है, क्योंकि मैं रिस्क नहीं लेना चाहता। दो तीन घंटे एक बार मैं बैठा पता चला कि वो रिकॉर्ड ही नहीं हो रही है ना, तो ऐसा ना हो किसी के साथ भी, भगवान ना करे, मेरे साथ तो नहीं हो रहा जी अभी। नेक्स्ट है कि स्टेपी घुड़सवार ने सेना को हमेशा हल्की और यात्रा करती थी और तेज़ी से आगे बढ़ती थी, लेकिन अब उसने इस इलाके, पहले क्या करता, पहले क्या होता था कि ना जो स्टेपी का एरिया बड़ा, जो हमारा मंगोल का एरिया था ना, बड़ा बहुत ही बड़ा एरिया था, ठंड वगैरह रहती थी ना, तो क्या होता था मौसम का कुछ पता नहीं था, तो जो चंगेज़ खान की सेना थी ना वो कभी जाती थी फिर रुकती थी, फिर जाती थी रुकती थी, बहुत बड़ी धीरे धीरे चाल चलती थी। पर उसके बाद चंगेज़ खान ने और चंगेज़ खान ने चंगेज़ खान की सेना ने एक बहुत बढ़िया काम करा। उन्होंने है ना मौसम की सारा ज्ञान जो है वो अच्छे से सब समझ लिया। अब उनको पता है कि किस एरिया में जाना है, कहाँ पर नदी है, कहाँ बारिश होगी, कहाँ बारिश नहीं होगी, कहाँ ज़्यादा ठंड होगी, कहाँ शिविर लगाना है, और इससे उनको बहुत ही ज़्यादा सेना में फ़ायदा हुआ। ठीक है, नेक्स्ट है जो खाना खाना बदोश परंपरा के रूप में जो गढ़वाली छावनियाँ होती थी उसके खिलाफ जो है वो नुकसान में थे। मतलब इसका मतलब है कि जो पहाड़ी छावनी कह सकते हो आप, जो हमारे खानाबदोश लोग थे, क्योंकि हमारे चरवा जो हमारे मंगोल थे वो तो खानाबदोश ही थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे, कोई घर नहीं था। बट जिनका घर हुआ करता था, जिनके किले हुआ करते थे ना, उनसे एक तरह से ये जो हमारे खानाबदोश है चंगेज़ खान को नुकसान ही होता था एक तरह से। वो थोड़ा डिसएडवांटेज में रहते थे क्योंकि जो एक जगह रहते थे उनके बड़े-बड़े किले होते थे, उनको भेदना मुश्किल होता था। बट चंगेज़ खान ने इसका भी उपाय ढूंढ लिया, है ना। उन्होंने घेराबंद इंजन वगैरह का और एक सबसे इंपॉर्टेंट नेफ्था बमबारी का यूज़ करके कहीं ना कहीं ये जो किले थे उनको भेदना भेदने की कला सीख ली थी। तो इसने भी उनको फ़ायदा दिया। जो चीज़ उनके नुकसान में काम कर रही थी अब उसने उनको फ़ायदे में कन्वर्ट कर दिया। ठीक है, मतलब अब कब किले का जो है उन्होंने किले को कैसे भेदना है वो देख लिया था। नेक्स्ट पॉइंट है कि इनके जो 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 भी उपकरण वगैरह होते थे वो भी हल्के होते थे, तो लड़ाई के समय जो है ऑब्वियस सी बात है, एक है ना बात बोली जाती है आर्मी के अंदर, मैंने एक वीडियो देखी थी जिसमें एक आर्मी ऑफिसर बताते हैं कि है ना एक्चुअली लड़ाई लड़ाई शुरू होने से पहले पहले ही बता सकते हो आप कि लड़ाई कब ख़त्म होगी। क्यों? क्योंकि वो चीज़ डिपेंड करती है कि आपके पास कितना उपकरण है, खाने-पीने की कितनी चीज़ें हैं, आपके पास लड़ सकते हो नहीं लड़ सकते, हथियार वगैरह हैं या नहीं है। तो यही बात है कि उनके जो हल्के हथियार होते थे, तो इसने भी चंगेज़ खान की सेना को थोड़ा सा एज प्रोवाइड किया। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आते हैं। जो चंगेज़ खान के शासक के रूप में चंगेज़ खान की व्याख्या करें तो वही सारी की पहली बात तो ये बता रखा है ग्यारह सौ बासठ में पैदा हुआ था और यासा लेकर आया था बारह सौ छः के अंदर और बारह सौ सत्ताईस के अंदर उसकी मृत्यु हो गई थी। बट उसने बहुत सारे अच्छे काम करे। ठीक है, चंगेज़ खान एक महान शासक था, मंगोल को संगठित किया था, चीनियों चीनियों द्वारा शोषण के विरुद्ध उसने मुक्ति दिलाई थी, है ना। पूरा बहुत बड़ा एक साम्राज्य बनाया था। एक पॉइंट और लिखना, चार सौ साल लगाकर चार सौ साल लगाकर रोमन एम्पायर ने जितना एरिया कवर किया था ना, उतना है ना हमारे हमारे क्या, मेरा तो नहीं है <laughs> क्यों ऐसे क्रूर राजा को मैं अपना अपना कहूँ। एक तो दिक्कत ही है ना, बोलने की आदत है अपना अपना, तो इसकी वजह से। तो चंगेज़ खान ने जो है ना वो पच्चीस साल में कवर किया था, जो चार सौ साल में रोमन एम्पायर, बहुत पावरफुल माना जाता है रोमन एम्पायर। चलो नेक्स्ट है कि व्यापार के रास्ते तथा बाज़ारों की भी पुनर्स्थापना करी थी इसने, है ना, सिल्क रूट वगैरह इसने दोबारा तैयार किया था। नेक्स्ट है कि इसके शासन में बहुजातीय, बहुभाषी और बहुधार्मिक था, मतलब हर धर्म के लोगों वगैरह को देखा देखा इसने। और हमने ऊपर देखा भी था यासा में ये भी था कि सभी धर्मों का सम्मान करना है। और अब मंगोल एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया था। चंगेज़ खान एक महान राष्ट्र नायक के रूप में तथा आराध्य व्यक्ति के रूप में मान्य है। चंगेज़ खान चंगेज़ खान की मूर्ति आज भी मंगोल के अंदर है, बहुत बड़ी। आज तो मंगोल कोई ग्लोबल पॉलिटिक्स में है ही नहीं, एक टाइम पे दबदबा चलता था, बट आज तो कोई पावर है ही नहीं चंगेज़ खान के पास, चंगेज़ खान की उसके पास, मंगोल के पास मेरे कहने का मतलब। ये मैंने पॉइंट्स में लिखा है, ये पॉइंट आप लिख सकते हो। ये वैसे तो ऊपर वाले ये लिख दोगे तब भी चलेगा। इसमें ना एक तो आर्मी का डाल सकते हो कि इसमें आर्मी वगैरह को भी बहुत शक्तिशाली बनाया था, और एक हरकारा पद्धति डाल सकते हो। देखो बाकी सारी चीज़ें सेम ही लिखी हुई है, ठीक है, कि कबीलाई लड़ाई वगैरह को मुक्ति दिलाई थी चाइना से, मंगोल को संगठित किया था, बहुराष्ट्र और बड़ा साम्राज्य बनाया था, बाजार को ये सारे पॉइंट सेम ही लिखे, बस हरकारा पद्धति वाला लिख देना और सेना वगैरह का लिख देना, ठीक है, कि सेना को भी वो करने में बहुत हेल्प करी थी। चलो नेक्स्ट है कि मंगोल के पतन का कारण बताओ। मंगोल साम्राज्य जो है वो खत्म होने की कगार पे क्यों आया? पहली बात तो है मंगोल जो है चंगेज़ खान के मरने के बाद आपस में ही बट गए थे, ठीक है, और बटने के बाद वो एक दूसरे से लड़ाई लड़ते रहते थे संसाधनों के लिए और पावर के लिए। नेक्स्ट है कि इनसे स्थानीय आबादी का समर्थन और वफादारी खो दी थी, मतलब जो लीडर बने चंगेज़ खान के बाद उनको लोग इतना रिस्पेक्ट नहीं करते थे, जिसके और लोग जो है उनसे नाराज़ ही रहते थे और लोगों ने विद्रोह भी करना शुरू कर दिया था। नेक्स्ट पॉइंट है इसे अन्य उभरती शक्तियों जैसे कि चीन में जो मिंग राजवंश हो गया, मिस्र में मामलूक हो गए, मध्य एशिया के अंदर तिमुरिड्स हो गए, है ना, इन्होंने भी भारी चुनौती का सामना करना पड़ा। इसके बाद मंगोल साम्राज्य खत्म होने की कगार पे आ गया। उत्तराधिकारी को लेकर भी लड़ाई चलती थी, वो मोंके में और उनके वो है ना पोता पोती के अंदर, पो, पोती तो क्या ही, बट पोते, क्योंकि उस टाइम तो लड़कियों के पास पावर नहीं जाती थी, है ना, तो वो मोंके हो गया और वो आ, हो गया, उनके बीच में लड़ाई चलती रहती थी और इसकी वजह से आंतरिक रूप से जो है वो मंगोल साम्राज्य कमज़ोर हो गया। नेक्स्ट है, यह उन क्षेत्रों की बदलती राजनीतिक, आर्थिक और सांस्कृतिक परिस्थितियों की अनुकूलता करने और अपने सैन्य श्रेष्ठता का अनुशासन बनाए रखने में विफल रहा। चंगेज़ खान के मरने के बाद वो वो राजनीतिक तौर पे, आर्थिक तौर पे, सांस्कृतिक तौर पे भी अनुकूल नहीं रह पाया, ठीक है। चलो अब क्वेरलताई तो मैंने आपको बता ये है ना, मैंने डायरेक्टली इसको सीधा सीधा ही लिख दिया है, ठीक है। तो आप देखो कुबुकुर क्या था वो याद है ना, घोड़े का टैक्स दिया जाता था जिससे फ़ायदा भी होता था, है ना। याम का मतलब हमने देख लिया था, कुरियर प्रणाली थी बहुत तेज, एक जगह से दूसरी जगह कम्युनिकेशन बिठाने के लिए संचार प्रणाली। कनात कहते थे भूमिगत नहरों को। कुरियलताई पता ही है आपके कबूले के सदस्य की सभा को। यास तो अभी अभी देखना, वो कानून विधि विधि संहिता, संहिता का मतलब ही कानून होता है। और सुनहरा गिरोह ये है ना जोची ने बनाया था, ठीक है, जोची ने बनाया था, ये चंगेज़ खान का ही वंशज है।
ओके, चलो अब आ जाते हैं नीचे लास्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाते हैं हमारा कि भौगोलिक स्थिति बताओ मंगोल। ऑल दो ऑल दो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, टू बी वेरी ऑनेस्ट इसके चांसेस कम है बाकी सारे क्वेश्चनों से, बट ये बताना भी मेरा है क्योंकि इसके भी चांसेस बनते हैं, पाँच नंबर में आ सकता है क्वेश्चन। आपसे पूछा जाएगा कि मंगोल की भौगोलिक, सामाजिक और आर्थिक, देखो दोबारा से बता रहा हूँ, मैंने ये क्वेश्चन pdf में कुछ सोच के ही डाला है, तो इसको छोड़ने की गलती नहीं, कई बच्चे मेरी बात सुने कि सर तो इसे बोल रहे हैं कि कम इंपॉर्टेंट है, इसे छोड़ के चले जाओ, ऐसे मत करना बच्चे, छोड़ के मत जाना, ठीक है। ये समझ ही लो, दो मिनट का काम है बस। तो ये बता रखा है कि मंगोल पूर्व, मंगोल के पूर्व में, मंगोल पहले भौगोलिक स्थिति बता रखी है, मंगोल के पूर्व में तातर और खितान और मांचू थे, मांचू वंश के लोग रहते थे, और पश्चिम में तुर्क वगैरह रहते थे, उनकी जनजाति से सह अस्तित्व में थे। यानी मंगोल के पश्चिम में भी जनजातियाँ रहती थी, पूर्व में भी जनजातियाँ रहती थी। पूर्व में कौन? तातर वगैरह, खितान वगैरह, मांचू वगैरह, और पश्चिम में तुर्क वगैरह रहते थे। मंगोल जो लोग होते थे खाना बदोश भी होते थे, चरवाहे भी होते थे। खाना बदोश एक जगह से दूसरी जगह खाने की तलाश में घूमते थे, और चरवाहे भी होते थे, शिकार वगैरह भी करते थे वो, ठीक है। बट उस क्षेत्र के अंदर पता है क्या, खेती होती थी, बट खेती बहुत कम समय के लिए होती थी। देखो खेती का पॉइंट लिखा होगा, खेती बहुत कम समय के लिए होती थी, बारिश भी बहुत कम समय के लिए होती थी, इसलिए वो शिकार करना ज़्यादा पसंद करते थे, खेती बहुत कम किया करते थे, ठीक है। नेक्स्ट वाले पॉइंट है कि यह क्षेत्र एक राजसी परिचय था, और जैसे विस्तृत क्षितिजीय और घुमावदार मैदान थे, मतलब बहुत बड़ा क्षितिज था, है ना, मतलब बहुत बड़ा आकाश था यहाँ पर। आकाश से इसका मतलब है कि बहुत खुला एरिया था यहाँ पर। पश्चिम में बर्फ़ से ढके जो अल्ताई पर्वत थे, दक्षिण में शुष्क गोबी रेगिस्तान, ये करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हमारे चंगेज़ खान का ये जो मंगोल था, इसके पश्चिम में जो थे वो अल्ताई के पहाड़ थे, दक्षिण में गोबी रेगिस्तान था, ठीक है। और अनोन और सिलांग नदियाँ के असंख्यक झरने से घिरा हुआ था ये, मतलब ये जो अनोन और हमारे सेलेंग सेलेंगा के जो बहुत सारी नदियाँ वगैरह थी उसके झरने वगैरह भी थे। और उत्तर और पश्चिम में पहाड़ियाँ थी जो पिघलती बर्फ़, मतलब उत्तर में पहाड़ियाँ वगैरह थी, उत्तर और पश्चिम के अंदर पहाड़ियाँ वगैरह थी और पिघलती बर्फ़ थी। नेक्स्ट पे आ जाते हैं कि अच्छे मौसम में चरवाहे के लिए हरी भरी घास और छोटी छोटे खेल उपलब्ध थे, मतलब वही घोड़े के घुड़सवारी वगैरह ये सारी की सारी। साइबेरिया के जंगलों में पशुपालक और उत्तर में शिकार संहिता के निवास करते थे, मतलब शिकारी वगैरह रहते थे उत्तर में, जो शिकार वगैरह करके अपना जीवन चलाते थे। मतलब साइबेरिया का भी थोड़ा सा हिस्सा जो है मंगोल के पास ही मिला हुआ था उस टाइम, मतलब मिला हुआ नहीं था, तो अब मतलब थोड़ा सा उन्हीं के उन्हीं के जैसे ट्राइब के लोगों को शिकार करने वाले थे, ओके। और आप ये भी बताना मंगोल में अलग अलग जाति के लोग भी रहते थे। जाति से कहने का मतलब है अलग अलग कबीले के लोग भी रहते थे। वह चरवाही की तुलना में नर्म लोगों का समूह थे। किसकी बात हो रही है यहाँ पर? इनकी, इनकी साइबेरियन जंगलों में जो पशुपालक थे उनकी बात हो रही है यहाँ पर। ये बहुत ही आ, सही थे, नम्र लोग थे, प्यारे लोग थे, जो गर्मी के महीने में फंसे जानवरों के बालों आ, के व्यापार में अपनी जीविका चलाते थे। मतलब ये जानवरों को अपने सर्दियों के अंदर, साइबेरिया पहली बात तो बहुत ठंडी जगह है, वहाँ पर क्या करते थे, जो ऊनी जानवर होते थे ना, उनकी उनकी खाल वगैरह बेच के अपनी जीविका वगैरह चलाते थे। चलो जी, इसकी pdf का लिंक मैंने जैसे बोला नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है और टेलीग्राम पे भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। टेलीग्राम पे आप लिखोगे ना main point study 11th arts, ये दिख रहा होगा आपको, तो इस पर आ जाओगे। बाकी मैं ना एक कंबाइंड वीडियो दे, मतलब एक कंबाइंड यहाँ पर एक लिंक सेंड करूँगा जहाँ पर सारी ही जो चैप्टर्स हैं उनके वीडियो वगैरह दे दूंगा और उनके pdf वगैरह दे दूंगा, ताकि आपको डिफ़िकल्टी ना हो। अभी बच्चे कुछ ऊपर ढूंढते रहते हैं, वो मेरे को मैसेज कर रहे हैं कि सर सारी एक जगह डाल दूँ, तो मैं डाल दूँगा, डोंट वरी, ठीक है। बाकी आ, मैंने जैसे बोला ये वाला जो हमारा चैनल है इस पर आ जाना, लाइव वगैरह करेंगे, एमसीक्यू वगैरह की प्रैक्टिस। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for your support, bye bye.